नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे। आज मैं एक ऐसे दिव्य औषधीय गुणों से भरपूर पौधे के विषय में चर्चा करूँगा जिसे आप सभी लोग किसी न किसी रूप में जानते हैं। वह पौधा है दुर्वा, जिसे दूब के नाम से भी जाना जाता है, जिसका बोटेनिकल नेम है साइनोडन डैक्टिलन। इस पौधे के जो धार्मिक महत्व हैं उससे सभी परिचित हैं। आज मैं इसके औषधीय गुणों के ऊपर चर्चा करूंगा। इसके बहुत सारे औषधीय गुण भी हैं। पहला जो इसका औषधीय गुण है वह उपयोगी है नक्सीर की समस्या के लिए, जिसे भयानक नक्सीर की समस्या रहती हो, नाक से ब्लड आता हो, उन मरीजों के लिए, ऐसे लोगों के लिए बड़ा ही रामबाण है यह दुर्वा, यह दूब। इसके पंचांग को पीस करके उसका रस निकाल करके नासिका में दो दो चार चार बूंद की मात्रा में डालने से यह भयानक नक्सीर की समस्या ठीक होती है। और अगर तुरंत इसका प्रयोग किया जाए तो जो ब्लड आता है वह ठीक हो जाता है। दूसरा प्रयोग है जो सिर दर्द की समस्या के लिए, जिन्हें सिर दर्द रहता हो तो उसके लिए भी यह बहुत ही गुणकारी है। इसके पंचांग को पीस करके इसका मस्तक पर लेप करने से जो सिर दर्द की समस्या है वह ठीक होती है। और जो गर्मी जन्य सिर दर्द होता है उसमें तो यह रामबाण ही है। और यह गुणकारी है आमातिसार में, जिन्हें आम आंव मिला हुआ मल आता है ऐसे लोगों के लिए, या सामान्य जो दस्त होता है ऐसे रोगियों के लिए भी बड़ा ही गुणकारी है यह दुर्वा, यह दूब। इसके पंचांग का रस निकाल करके 10 एम एल की मात्रा में जो वयस्क हैं उन्हें देने से जो इस प्रकार की समस्या है, पेट की समस्या है, वह ठीक हो जाती है। और इसे ग्रीन ब्लड भी कहा जाता है, हरा रक्त भी कहा जाता है। ऐसे लोगों के लिए जिन्हें एनीमिया की समस्या हो, ब्लड की कमी हो, तो उसे भी यह पूरा करता है। इसे तो मैंने बताया है कि ग्रीन ब्लड, हरा रक्त कहा जाता है। तो इसके पंचांग का रस निकालें और उस रस का 10 एम एल की मात्रा में सुबह शाम सेवन कराएं तो जो वयस्क व्यक्ति हैं उनके लिए यह 10 एम एल की मात्रा पर्याप्त है। अगर कम उम्र के हैं तो 5 एम एल की मात्रा में दे सकते हैं। और यहाँ तक कि यह छोटे बच्चों को भी दिया जा सकता है। यह निरापद प्रयोग है। तो यह खून को बढ़ाता है और एनीमिया जैसी जो भयानक समस्या है वह भी ठीक हो जाती है इस दूब से। हम लोग भले ही इसके औषधीय गुणों को न समझ पाएँ, पैरों तले कुचली जाती हैं। इस जैसी दिव्य वनौषधियाँ जो नहीं जानते इनके प्रयोगों को, लेकिन जो इतिहास में वर्णन आता है कि महाराणा प्रताप जी जब वन में चले गए थे, अपनी विपरीत परिस्थितियों में जंगलों में चले गए थे, तो वहाँ भी उनके लिए अमृत सिद्ध हुआ था यह दूब। और भी औषधियाँ उनके और उनके परिवार के प्राण रक्षा के लिए काम आई थी, क्योंकि उस विपरीत परिस्थितियों में न अन्य चीज़ें थी, न अन्य सुविधाएँ थी। अगर था कुछ तो इन दिव्य वनौषधियों का साथ था उनके लिए। अगर उन विपरीत परिस्थितियों में यह वनौषधियाँ काम आ सकती हैं तो अनुकूल परिस्थितियों के लिए हम इन्हें कैसे भूल जाएं इन दिव्य वनौषधियों को। यह पोषण से इतना भरपूर है कि जिनके स्वास्थ्य बार एकदम गिरा जा रहा है, बार बार उन्हें तरह तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ता है और उनका शरीर का क्षय हो रहा है, तो ऐसे लोगों के लिए बहुत ही रामबाण है यह दुर्वा, यह दूब। प्रकृति ने इन दिव्य औषधियों को इसीलिए बनाया है क्योंकि वह हमारे प्राणों की रक्षा करती हैं और हमें स्वास्थ्य देती हैं। और भी बहुत सारे प्रयोग हैं इस दुर्वा के, इस दूब के, लेकिन आज हम इसके इतने ही औषधीय गुणों के बारे में चर्चा कर पाए हैं। और भी आगे आएंगे इनके अन्य भी औषधीय गुणों को लेकर के। जुड़े रहिए हमारे साथ। बस आपका सहयोग और इनके संरक्षण का भी उपाय करना है। बस अगले क्रम में मिलते हैं जड़ी बूटियों के नई चर्चा को लेकर के। तब तक चाहेंगे विदा। धन्यवाद।